हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Indian Institute of Petroleum and Energy के बारे में, जिसे हम हिंदी में कहेंगे भारतीय पेट्रोलियम और ऊर्जा संस्थान। तो यहाँ पर पीएचडी एडमिशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म आउट हो चुके हैं स्प्रिंग सेमेस्टर के लिए। तो ये इनका ऑफिशियल इंफॉर्मेशन ब्राउशर है, जिसके बारे में हम कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं कि कौन-कौन सी ब्रांच के छात्र यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने रखा है। ठीक है, सब बातें हम डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर ये कंटेंट्स आप चेक कर सकते हैं। जब आप इस नोटिस को पढ़ेंगे तो बड़ी आसानी होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं information brochure IIPE PhD admission 2022-2023। तो जनरल बात करेंगे सबसे पहले। तो पहला क्या है, important guidelines for PhD admission. तो यहाँ पर आप फोर कैटेगरीज में पीएचडी कर सकते हैं, regular, sponsored, working professional and individual fellowship. ठीक है, जैसे कि CSIR, UGC, DBT, ICMR, Inspire etcetera. ठीक है, और डिसिप्लिन कौन-कौन से हैं, engineering, engineering, technology and science. और ब्रांचेस कौन-कौन सी हैं, Bioscience में आप पीएचडी कर सकते हैं, Chemical Engineering में आप पीएचडी कर सकते हैं, Chemistry में कर सकते हैं, Computer science and engineering, earth science, electrical engineering, mathematics, mechanical engineering, petroleum engineering. तो ये कुछ ब्रांचेज हैं जिनमें आप अपनी पीएचडी यहाँ पर परस्यू कर सकते हैं। ठीक है, तो इस नोटिस को केयरफुली आपको पढ़ लेना है। ठीक है, और अगर आप एलिजिबल हैं तो ही यहाँ अप्लाई करना। एक बात और ध्यान में रखना कि अगर आप ये चाहते हैं कि एक से ज़्यादा डिसिप्लिन्स में यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना है तो अलग-अलग फॉर्म आपको भरना होगा, दोनों के लिए फीस भी अलग-अलग लगेगी। तो Important Dates आप यहाँ चेक कर सकते हैं। लास्ट डेट अप्लाई करने की है 25 नवंबर 2022। 8 से लेकर 10 दिसंबर के बीच आपका इंटरव्यू और रिटन टेस्ट होगा। 15 दिसंबर को आपका रिजल्ट आ जाएगा। 26 दिसंबर को आपका पीएचडी में एडमिशन हो जाएगा।
ठीक है जी, अब बात आती है instructions to fill application form. तो सभी के लिए ये एप्लीकेशन फॉर्म की इंस्ट्रक्शन दी गई है। ठीक है, तो सभी के लिए इन्होंने बताया है कि एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगेगी, नॉन रिफंडेबल होगी ये फ़ीस, आपको वापस नहीं मिलेगी। तो यहाँ आप चेक कर सकते हैं, general economic weaker section OBC non creamy layer male के लिए 300 है और इन कैटेगरीज की फीमेल के लिए 150 है। एस सी एस टी के लिए 150 है, पीडब्ल्यूडी candidates के लिए भी 150 है। और आप अपनी ये payment net banking, credit card, debit card के माध्यम से फिल कर सकते हैं। ठीक है, और ये मैंने आपको पहले बता ही दिया, अगर आप चाहते हैं, आपकी इच्छा है कि एक से ज़्यादा स्पेशलाइजेशन में अप्लाई किया जाए तो अलग-अलग फॉर्म फिल करने होंगे, अलग-अलग आपको फीस फिल करनी होगी। ठीक है, अब बात आती है गाइडलाइंस, कैसे आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है। तो सबसे पहले ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और जब आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो पहला स्टेप होगा अपने फॉर्म फिल करने का साइन अप। तो अपनी वैलिड मेल आईडी का प्रयोग करते हुए यहाँ साइन अप कीजिए, तो उसके बाद आप लॉगिन कर पाएंगे। जब आप स्टेप टू में चलेंगे लॉगिन करने, तो लॉगिन करते हुए आप अपनी फ़ीस की पेमेंट करेंगे। ठीक है, और स्टेप थ्री होगा फिर फीस की पेमेंट कर देने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है। जो भी ज़रूरी बातें हैं, नेसेसरी इंफॉर्मेशन आपको फिल करनी है, वो आप फिल करते चलेंगे। ठीक है जी, स्टेप फोर में क्या रहेगा, आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। ठीक है, स्टेप फाइव में प्रीव्यू एंड सबमिट। प्रीव्यू का मतलब होता है एक बार आपने जो भी डिटेल्स भरी हैं, जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं, उनको एक बार देख लेना। ठीक है, अगर आपको लगता है कि सब ठीक है उसके बाद आप उसे सबमिट कर देंगे। ठीक है, अब बात आती है द इंस्टीट्यूट. तो ये इस इंस्टीट्यूट के बारे में कुछ जानकारी है, इसे आप देख लीजिए। ये देखिए कितनी प्यारी यूनिवर्सिटी, कितना प्यारा संस्थान है ये। और अब हम चलते हैं PhD प्रोग्राम के लिए। ठीक है, तो ये PhD प्रोग्राम के बारे में कुछ बेसिक जानकारी है। The the award of PhD degree is made on the basic of satisfactory performance of a registered candidate. तो जो यहाँ पर PhD admission लेगा उसे कुछ ये काम करने पड़ेंगे। ठीक है, जैसे कोर्स वर्क दिया जाता है वो काम करना, कंप्रीहेंसिव एग्जामिनेशन सेमिनार होते हैं उनको अटेंड करना।
और ओरिजिनल रिसर्च वर्क करना, किसी रिप्यूटेड जर्नल में अपने पेपर पब्लिश करना, ठीक है, और पेटेंट करवाना। उसके बाद आपकी थीसिस सबमिशन होगी, फिर वाइवा होगा, ठीक है। जिस भी रिसर्च एरियाज़ में आपने अपनी थीसिस बनाई है उसके बारे में आपको पूर्णतः ज्ञान होना चाहिए, ठीक है जी। तो ऐसा है। अब बात आती है सेकंड पॉइंट, रिसर्च एरियाज़। तो एरिया ऑफ रिसर्च अवेलेबल है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका लिंक ये रहा, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये जो ऊपर ब्रांचेस के नाम हमने देखे हैं उन ब्रांचेस में कई रिसर्च एरियाज़ अवेलेबल हैं जो आप वहाँ देख सकते हैं इस लिंक के माध्यम से। अब बात करते हैं हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके पास पीएचडी करने के लिए मास्टर डिग्री अनिवार्य है, ठीक है। और कुछ ऐसे भी हैं जो बैचलर डिग्री के माध्यम से भी जा सकते हैं, जैसे इन्होंने यहाँ लिखा हुआ है और, इसका मतलब होता है या, या ये कंडीशन करें या ये कंडीशन फुलफिल करें या ये कंडीशन फुलफिल करें। अगर आपने Engineering में मास्टर डिग्री हासिल की है तो भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने साइंस में मास्टर डिग्री हासिल की है तो भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने Engineering और Technology में बैचलर डिग्री भी हासिल की है तो भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। एक बात ध्यान में रहे, एडिशनल रिक्वायरमेंट क्या है इनकी, ये भी आप देख लीजिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे regular with institute research assistantship के नाते जो admission लेगा उसके लिए एडिशनल रिक्वायरमेंट क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। तो वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए, UGC NET, CSIR NET और NBHM स्कोर रिक्वायर्ड है, ठीक है। Candidate with master degree in engineering और technology after qualifying GATE is also eligible for institute research assistantship. तो मास्टर डिग्री के बाद भी अगर किसी ने गेट क्वालिफाई किया है तो भी वो इंस्टीट्यूट रिसर्च असिस्टेंटशिप के नाते यहाँ पर admission ले सकता है। अब अलग-अलग कैटेगरीज के लिए अलग-अलग इन्होंने क्राइटेरिया बताया है। जैसे अगर कोई चाहता है कि बायोलॉजी में पीएचडी करें तो उसकी एमएससी होनी चाहिए लाइफ साइंस में, या फिर एमटेक या बीटेक होनी चाहिए बायोटेक्नोलॉजी में या फिर बायो इंफॉर्मेटिक्स में। अगर कोई चाहता है Chemistry में पीएचडी करूं तो बीटेक या एमएससी या फिर एमटेक होनी चाहिए Chemistry की किसी भी ब्रांच में, जैसे Chemistry हो गई, केमिकल साइंस है, मटेरियल साइंस है।
और केमिकल में भी फर्दर कई ब्रांचेस बन जाती हैं, उनमें ऑर्गेनिक Chemistry, इनऑर्गेनिक Chemistry, ठीक है। Mathematics में अगर कोई पीएचडी करना चाहता है तो एमएससी होनी चाहिए या फिर एमटेक होनी चाहिए in any branch of mathematics, या फिर बीटेक होनी चाहिए Mathematics एंड कंप्यूटिंग में। इसी तरीके से Chemical Engineering के लिए मास्टर डिग्री का क्राइटेरिया है, बैचलर डिग्री का भी है। अगर कोई बैचलर डिग्री के माध्यम से जाना चाहता है तो शर्त ये है कि master degree sorry bachelor degree के साथ गेट स्कोर भी होना चाहिए। अगर कोई चाहता है कि Computer Science एंड Engineering में एडमिशन लिया जाए तो गेट होना चाहिए आपका Computer Science एंड Engineering में एंड आईटी में, या फिर आपकी एमटेक हो Computer Science एंड Engineering में। Earth Science में, Electrical Engineering में, Mechanical में, जैसे हम Mechanical की बात करते हैं तो Mechanical में गेट होना चाहिए, या फिर आ, हम बात करते हैं मास्टर डिग्री की तो मास्टर डिग्री होनी चाहिए थर्मल में, आईसी इंजन में, एनर्जी में, ठीक है। रिमार्क, इन्होंने स्पेशली रिमार्क किया है, production, manufacturing and design MTech student need not apply. तो अगर कोई प्रोडक्शन से, मैन्युफैक्चरिंग और डिज़ाइन से एमटेक होल्डर है तो उसे अप्लाई करने की यहाँ आवश्यकता नहीं है। Petroleum Engineering एमटेक होनी चाहिए petroleum, chemical, petrochemical, computer science and engineering, mechanical, civil. Second है एमएससी होनी चाहिए Chemistry में, Mathematics में या फिर जोलॉजी, जियोफिजिक्स में, बीटेक इन Petroleum Engineering, तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए अमाउंट्स की बात करते हैं। Fellowship thirty one thousand per month मिलेगी आपको फर्स्ट टू ईयर्स, और थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ आपको स्टाइफंड मिलेगा फॉर नेक्स्ट थ्री ईयर्स, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप ये देख लीजिए। तो पहले हमने क्या देखी थी पीएचडी असिस्टेंटशिप के लिए, अब है Individual Fellowship के लिए, इसे भी आप देख लीजिएगा। पीएचडी अगर कोई प्रोजेक्ट के थ्रू करना चाहता है तो भी वो यहाँ कर सकता है, एक प्रोजेक्ट पे काम करना होगा और साथ साथ उसकी पीएचडी चलती रहेगी। Sponsored कैंडिडेट कौन होता है? अगर कोई व्यक्ति किसी कंपनी में काम कर रहा है कहीं बाहर और वो कंपनी कहती है कि हम आपको स्पॉन्सर करेंगे, आप अपनी पीएचडी कंटिन्यू कीजिए, तो वो उनके खर्चे पर यहाँ पीएचडी करेगा, तो वो Sponsored candidates कहलाएगा फॉर पीएचडी। कोर्स वर्क क्या रहेगा, ये सब चीज़ें इन्होंने यहाँ बताई है। QIP quality improvement programme category.
स्पेशल नोट्स इन्होंने बताया है पेमेंट कैसे करनी है, ठीक है। तो यहाँ आप फीस देख सकते हैं, कुछ फीस ऐसी है जो रिफंडेबल है, कुछ फीस ऐसी है जो नॉन रिफंडेबल है, ठीक है। ये भी लिस्ट आप देख लीजिए, ठीक है। ये तो आशा करते हैं ये Indian Institute of Petroleum and Energy का आपको गूगल मैप दिख जाएगा, कैसे इनका कैंपस है, कहाँ है, ठीक है। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत होती है तो इस मेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। आशा करते हैं आपको सब बातें क्लियर हो गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।